प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम छठी कक्षा के विज्ञान का चौदहवां अध्याय जल पढ़ेंगे। अब हम देखते हैं कि हमने पहले क्या सीखा। हमें जल की आवश्यकता क्यों है? जल कहाँ से मिलता है? जल का मुख्य स्रोत कौन सा है? आज हम क्या सीखेंगे? जल का उपयोग, जल के स्रोत, जल चक्र, पुनः महासागरों की ओर, बाढ़ एवं सूखे की स्थिति, जल का संरक्षण। सबसे पहले हम देखते हैं कि हम जल का उपयोग कहाँ-कहाँ करते हैं। जल के स्रोत, वर्षा, महासागर, समुद्र, तालाब, नदी, झील, कुआँ, पृथ्वी का लगभग दो तिहाई हिस्सा जल है। जल के रूप, महासागरों एवं समुद्रों के जल में कुछ लवण घुले होते हैं, जिस कारण यह जल खारा होता है, लेकिन हमें प्राप्त होने वाला जल तो खारा नहीं होता। यह क्यों? आओ जानें। जल चक्र को समझने के लिए आइए हम एक क्रियाकलाप करते हैं। दो एक जैसी प्लेट लीजिए। एक प्लेट को सूर्य के प्रकाश में तथा दूसरी को छाया वाले स्थान पर रखिए। अब इन दोनों प्लेटों में बराबर मात्रा में जल भरिए। जल को मापने के लिए आप किसी बोतल के ढक्कन का उपयोग कर सकते हैं। ध्यान रखिए, जल इधर-उधर ना छलके। प्रत्येक 15 मिनट पश्चात दोनों प्लेटों का प्रेक्षण कीजिए। क्या जल विलुप्त होता प्रतीत होता है? किस प्लेट का जल पहले विलुप्त होता है? जल के वाष्पन के लिए इस ऊर्जा का स्रोत क्या है? दिन के समय सूर्य की किरणें महासागरों, नदियों, झीलों तथा तालाबों में भरे जल पर पड़ती हैं। खेत तथा अन्य भूमि क्षेत्र भी सूर्य की किरणों को ग्रहण करते हैं। इसके फलस्वरूप इन सभी का जल निरंतर वाष्प में परिवर्तित होता रहता है। तथापि जल में घुले लवण शेष रह जाते हैं।
हमने इस क्रियाकलाप में देखा कि छाया वाले स्थान पर रखी हुई प्लेट से भी जल विलुप्त होता है, यद्यपि इसमें अधिक समय लगता है। क्या सूर्य के प्रकाश की ऊष्मा यहाँ भी पहुँच जाती है? हाँ, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दिन के समय हमारे चारों ओर की वायु भी गर्म हो जाती है। गर्म वायु छाया में रखे जल को वाष्पित करने के लिए ऊष्मा प्रदान करती है। इस प्रकार जल के सभी खुले पृष्ठों से वाष्पन की क्रिया होती रहती है। इसके फलस्वरूप वायु में जल वाष्प निरंतर मिलती जाती है, तथापि जल का वाष्पन एक धीमी प्रक्रिया है। इसी प्रकार बच्चों, आइए बच्चों, अब हम देखते हैं कि बादल कैसे बनते हैं। जल से आधा भरा गिलास लीजिए। गिलास को बाहर से सूखे कपड़े से पोंछिए। जल में कुछ बर्फ डालिए। एक या दो मिनट तक प्रतीक्षा कीजिए। गिलास के बाहरी पृष्ठ में होने वाले परिवर्तनों का प्रेक्षण कीजिए। गिलास की बाहरी सतह पर जल की बूंदें कहाँ से आती हैं? बर्फयुक्त जल से भरे गिलास की बाहरी सतह बाहर की हवा को ठंडा कर देती है और जल वाष्प गिलास की सतह पर संघनित हो जाती है। जल को पृथ्वी के पृष्ठ पर पुनः वापस लाने में संघनन प्रक्रम की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। यह कैसे होता है? जैसे जैसे हम पृथ्वी के पृष्ठ से ऊपर उठते जाते हैं, ताप कम हो जाता है। जैसे जैसे वायु ऊपर उठती जाती है, ठंडी होती जाती है। पर्याप्त ऊंचाई पर वायु इतनी ठंडी हो जाती है कि इसमें उपस्थित जल वाष्प संघनित होकर छोटी-छोटी जल की बूंदों, जिन्हें जल कणिका कहते हैं, में परिवर्तित हो जाता है। ये ही छोटी जल कणिकाएँ जो वायु में तैरती रहती हैं, हमें बादलों के रूप में दिखाई देती हैं। आओ बच्चों, अब जानें कि जल चक्र क्या होता है। झीलों, नदियों, महासागरों आदि का जल सूर्य प्रकाश की गर्मी के कारण वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रक्रम को वाष्पन कहा जाता है। पौधे जल को जड़ों द्वारा सोख लेते हैं। इस सोखित हुए जल का कुछ हिस्सा पौधों द्वारा भोजन बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और शेष जल अथवा अतिरिक्त जल वायुमंडल में छोड़ यानी कि अवशोषित कर दिया जाता है। इस विधि को वाष्पोत्सर्जन कहा जाता है। यह वाष्प वायु में ऊपर उठते हैं और ऊपर जाकर छोटी-छोटी जल की बूंदों में बदल जाते हैं। यह बूंदें आपस में जुड़कर बादल बनाती हैं।
इस प्रक्रम को संघनन कहा जाता है। जब बादल बहुत भारी और सघन हो जाते हैं तो इनके बीच की जल की बूंदें वर्षा, बर्फ अथवा ओले के रूप में पृथ्वी पर गिर जाती हैं। इस प्रकार बच्चों, वाष्पन और वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल वायु में चला जाता है। बादल बनते हैं और वर्षा, बर्फ तथा ओले के रूप में जल दोबारा धरती पर वापस आता है। इस प्रक्रम को जल चक्र कहा जाता है। बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि वर्षा, ओले और बर्फ के रूप में धरती पर पहुंचा हुआ जल कहाँ पर चला जाता है? वर्षा के रूप में धरती पर गिरा हुआ जल नदियों और झरनों में बह जाता है। अधिकांश नदियां धरती पर लंबी दूरी तय करती हैं और आखिर में किसी समुद्र अथवा महासागर में गिर जाती हैं। पर्वतों पर से बर्फ भी पिघलकर जल बन जाती है और यह जल आखिर में महासागरों में वापस पहुंच जाता है। वर्षा के जल का कुछ हिस्सा भूमि द्वारा सोख लिया जाता है और इसे भूमि जल कहते हैं। शेष जल भी धीरे-धीरे भूमि के नीचे रिसता रहता है। कुओं और झीलों के जल का स्रोत भौम जल ही है। हैंडपंप अथवा नलकूप से खींचा हुआ जल भौम जल से ही आता है। नलकूप के उपयोग वाले क्षेत्रों में भौम जल प्राप्त करने के लिए गहरी खुदाई की आवश्यकता होती है। ऐसे क्षेत्र जहां वनस्पति बहुत कम या बिल्कुल नहीं है, वहां पर भूमि की ऊपरी सतह बहुत ढीली हो जाती है और वर्षा के जल के साथ बह जाती है। ऐसे क्षेत्रों में ज़मीन कंक्रीट के साथ ढकी जाती है। इसके फलस्वरूप भूमि में जल का रिसाव बहुत कम होता है, जिसके साथ आखिर में भौम जल की उपलब्धता प्रभावित होती है। जल। बच्चों, हमारे देश में अधिक वर्षा जून, जुलाई और अगस्त के महीनों में होती है। इसके साथ हमें गर्मी से राहत मिलती है और बहुत सारी फसलों की बुवाई भी मानसून के आने पर ही निर्भर करती है। लेकिन यदि वर्षा आवश्यकता से अधिक हो जाए तो क्या होगा? भारी वर्षा से नदियों, झीलों और तालाबों के जल का स्तर बढ़ जाता है, जिसके कारण जल एक बड़े क्षेत्र में फैलकर बाढ़ का कारण बनता है। बाढ़ के साथ फसलें, संपत्ति और मानवीय जीवन का भी बहुत नुकसान होता है। इसके साथ ही वर्षा मिट्टी में रहने वाले जीवों को भी प्रभावित करती है।
अब बच्चों, यह सोचो कि यदि बहुत लंबे समय तक वर्षा ना हो तो क्या होगा? वाष्पन और वाष्पोत्सर्जन के द्वारा मिट्टी में से निरंतर जल की कमी होती रहती है। मृदा सूख जाती है। इन क्षेत्रों के तालाबों और कुओं में भी जल का स्तर गिर जाता है और उनमें से भी कुछ सूख जाते हैं। भौम जल की कमी भी कम वर्षा का कारण है। इसके साथ सूखा पड़ सकता है और सूखे की स्थिति में भोजन और चारा प्राप्त करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बच्चों, अब हम यह देखेंगे कि हम जल को कैसे संरक्षित कर सकते हैं। पृथ्वी पर उपलब्ध जल का केवल एक छोटा सा भाग ही पौधों, जंतुओं तथा मनुष्यों के प्रयोग के लिए उपयुक्त होता है। अधिकांश जल महासागरों में है, जिसे सीधे ही उपयोग में नहीं लाया जा सकता। पृथ्वी पर जल की कुल मात्रा समान रहती है, परंतु उपयोग के लिए उपलब्ध जल की मात्रा अत्यंत सीमित होने के कारण इसकी मात्रा घटती जा रही है। जनसंख्या वृद्धि के साथ जल की मांग भी बढ़ रही है। कई क्षेत्रों में तो जल भरने के लिए लंबी कतारों में खड़ा होना पड़ता है। खाने की वस्तुओं के उत्पादन और उद्योगों में जल की अधिकाधिक मात्रा का प्रयोग होता है। इन्हीं कारणों से संसार के बहुत से भागों में जल की कमी हो गई है। इसलिए यह आवश्यक है कि जल का विवेकपूर्ण उपयोग किया जाए, इसे व्यर्थ ना होने दें। जल को संरक्षित और इसकी मात्रा को बढ़ाने का एक तरीका वर्षा के जल का संग्रहण है। वर्षा के जल को एकत्र करना, उसका भंडारण करना और उसके बाद उसका प्रयोग करना जल की उपलब्धता में वृद्धि करने का एक उपाय है। इस उपाय द्वारा वर्षा का जल एकत्र करने को वर्षा जल संग्रहण कहते हैं। इसका मूल मंत्र है, जल जहाँ गिरे वहीं एकत्र कीजिए। कई क्षेत्रों में कंक्रीट की सड़कें और मकान होने के कारण जल भूमि में अंदर नहीं जा पाता और यह नालियों में बह जाता है। इन क्षेत्रों में जल संग्रहण की दो तकनीकें हैं। सबसे पहली तकनीक है छत के ऊपर वर्षा का जल संग्रहण। इस प्रणाली में भवनों की छत पर एकत्रित वर्षा के जल को भंडारण टैंक में पाइपों द्वारा पहुंचाया जाता है।
इस भंडारण टैंक में एकत्रित जल को सीधे ही पाइपों द्वारा ज़मीन में बने किसी गड्ढे तक ले जाया जा सकता है, जहां से यह मिट्टी में रिसाव द्वारा भौम जल की पुनः पूर्ति करेगा। दूसरा है कि सड़क के किनारे बनी नालियों द्वारा एकत्रित वर्षा का जल भूमि में सीधे पहुंचने दिया जाए। दोहराई, जल जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में वाष्पन और वाष्पोत्सर्जन से जलवाष्प मिलती रहती है। जलवाष्प वायु में संघनित होकर छोटी-छोटी जल की बूंदें बनाती है, जो बादल जैसे दिखाई देते हैं। बहुत सी छोटी जल की बूंदें परस्पर मिलकर वर्षा, हिम अथवा ओले के रूप में गिरती हैं। वर्षा, ओले तथा हिम नदियों, झीलों, तालाबों, कुओं तथा मिट्टी में जल की पुनः पूर्ति करते हैं। महासागरों तथा जलीय भागों के बीच जल के चक्रण को जल चक्र कहते हैं। अत्यधिक वर्षा से बाढ़ आती है, जबकि लंबे समय तक वर्षा न होने के कारण सूखा पड़ जाता है। वर्षा जल संग्रहण की दो तकनीकें हैं, छत के ऊपर वर्षा जल संग्रहण, सड़क के किनारे बनी नालियों द्वारा जल संग्रहण। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगी। उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते ही होंगे। जल चक्र पर नोट लिखें। झीलों, नदियों, महासागरों आदि का जल सूर्य प्रकाश की गर्मी के कारण वाष्पों में परिवर्तित हो जाता है। यह वाष्प वायु में ऊपर उठते हैं और ऊपर जाकर छोटी-छोटी जल की बूंदों में बदल जाते हैं। यह बूंदें आपस में जुड़कर बादल बनाती हैं। जब बादल बहुत भारी और सघन हो जाते हैं तो इनके बीच की जल की बूंदें वर्षा, बर्फ तथा ओले के रूप में पृथ्वी पर गिर जाती हैं। इसको जल चक्र कहते हैं। मेरा अगला प्रश्न, अधिक समय तक वर्षा न होने के कारण भौम जल में कमी होने के कारण डैश की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो इसका सही उत्तर है सूखे की स्थिति। मेरा अगला प्रश्न, अत्यधिक वर्षा होने के कारण डैश आ सकती है। तो इसका सही उत्तर है बिल्कुल सही, बाढ़। इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सब बच्चों को यह अध्याय समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।